साथियों, कोई भी बीमारी आपको हो सकती है, कभी भी हो सकती है। बीमारी कभी सोच समझ कर नहीं आती, वो कभी भी अचानक आ सकती है। लेकिन हमें अपने आप को स्वस्थ कैसे रखना चाहिए, हमें कैसे उन लक्षणों को पहचानना चाहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है। लेकिन आज हम यहाँ बात करने वाले हैं हार्ट अटैक की बीमारी की। हार्ट अटैक बहुत ज़्यादा हो रहा है और युवाओं में तो बहुत ज़्यादा संख्या इसकी बढ़ गई है। लेकिन आपको बताना चाहूँगी कि अगर हार्ट अटैक आपको आता है तो उस तरह का पसीना कैसा होता है, कैसे संकेत होते हैं, इस वीडियो में आज हम जानेंगे। खराब LIfestyle और खान पान हार्ट की बीमारियों का जोखिम बढ़ाती है। खासतौर पर कोरोना महामारी ने हमें सिखाया कि सेहतमंद रहना कितना ज़रूरी है। कोरोना के बाद से हार्ट अटैक के मामले काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं। पहले 50 साल के बाद या बूढ़े बुजुर्ग को हार्ट अटैक आते थे, लेकिन अब आए दिन हार्ट अटैक से मरने वाले लोगों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अब तो बच्चे, युवाओं को भी हार्ट अटैक आ रहे हैं। हार्ट अटैक के कई लक्षण हो सकते हैं, जैसे सीने में दर्द, घबराहट और तेज पसीना आना। हार्ट अटैक के प्रमुख लक्षणों में से एक है गर्मियों में पसीना आना आम बात है, लेकिन तेजी से पसीना आना और उसके बाद असहज महसूस होना, ये हार्ट अटैक के लक्षण हो सकते हैं। जब खून ठीक से दिल तक नहीं पहुंच पाता है तब हार्ट अटैक का खतरा बढ़ता है। इसके कारण कोरोनरी यानी ब्लड सर्कुलेशन में परेशानी होने लगती है, जिसके कारण तेज पसीना आने लगता है। कोरोनरी में जब कोलेस्ट्रॉल जमने लगता है और इस कारण हार्ट में ब्लॉकेज होने लगती है तो दिल में खून की कमी होती है और फिर हार्ट अटैक का खतरा बढ़ता है। दरअसल दिल खून को पंप करने का काम करता है। जब दिल ठीक से ब्लड को पंप नहीं कर पाता तो दबाव बढ़ने लगता है। इस कंडीशन में शरीर नॉर्मल होने के चक्कर में पसीना निकलने लगता है और यही तेज पसीने के कारण बनता है और फिर होता है हार्ट अटैक। हार्ट अटैक के लक्षण क्या होते हैं? इसमें सीने में दर्द और घबराहट होती है, सीने में तेज जलन और एसिडिटी होती है, तेजी से पसीना आने लगता है, थकान और चक्कर आते हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है, हार्ट बीट तेज या कम होती है, हाथ या कंधे में तेज दर्द होने लगता है, दांत या जबड़े में दर्द होता है। हार्ट अटैक किस वजह से पड़ सकता है, ये भी जानकारी अच्छी है। हार्ट अटैक के कई कारण हो सकते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, तनाव, खराब LIfestyle, खान पान, शराब पीना। जिन लोगों को शराब पीने की आदत है उन्हें भी हार्ट अटैक का खतरा हो सकता है। इसका असर ब्रेन पर पड़ता है। हाई कोलेस्ट्रॉल होने पर भी हार्ट अटैक का खतरा बढ़ता है, जिसके कारण आर्टरी में ब्लॉकेज की स्थिति बढ़ती है, जिससे हार्ट अटैक हो जाता है। जिन लोगों को डायबिटीज़, किडनी या लीवर से जुड़ी गंभीर बीमारी है, उन्हें भी हार्ट अटैक का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। प्रदूषण के कारण भी हार्ट अटैक बढ़ सकता है। इससे सांस से जुड़ी बीमारी फेफड़े और हार्ट पर भी असर डालती है। वज़न बढ़ने के कारण भी हार्ट अटैक बढ़ सकता है। जिन लोगों का वज़न बढ़ा हुआ है उन्हें हार्ट अटैक बढ़ सकता है।
तो दोस्तों, अपने आप को स्वस्थ हमेशा रखें। तो इलाज सिर्फ यही है हर बीमारी का कि आप नियमित रूप से एक्सरसाइज करें, डाइट बहुत अच्छे से लें, हरी सब्जियां अपने खाने में रखें, सलाद खाएं, दही खाएं और अपनी सेहत को अगर आप अच्छा रखेंगे तो आपका दिल मजबूत रहेगा और आपको कभी भी हार्ट डिजीज़ नहीं होंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।